ध्यान देने योग्य बातें। नंबर एक, चावल खाने के बाद दूध हरगिज ना पिएँ। नंबर दो, बालों को दूध लगाने से बालों की जड़ों को और सर की खाल को ताकत मिलती है। नंबर तीन, सरसों का तेल बालों की जल्दी सफ़ेद होने से रोकता है, बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते हैं। नंबर चार, कद्दू खाओ, चेहरे का रंग निखरता है। नंबर पाँच, दाढ़ी और सिर पर आलू का पानी लगाने से दाढ़ी के बाल और सर के बाल सफ़ेद नहीं होते हैं। नंबर छः, रसोई में एग्जॉस्ट फैन ज़रूरी है, प्रदूषित हवा बाहर करें। काम करते समय स्वयं को अच्छा लगने वाला संगीत चलाएँ, खाने में भी अच्छा प्रभाव आएगा और थकान भी कम होगी। नंबर सात, टांगों के दर्द या लिकोरिया को हमेशा के लिए ख़त्म करने के लिए रोज़ाना तकरीबन बीस दिन तक सुबह से के वक्त बादाम खाएँ खाली पेट, इससे आपके टांगों में दर्द नहीं होगा। नंबर आठ, खाने के फ़ौरन बाद सो जाने से अच्छा है कि भूखा सो जाओ, भूखा सो जाना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। नंबर नौ, जख्म की सूजन पर दूर करने के लिए प्याज को जलाएँ और उसमें हल्दी मिलाकर जख्म पर लगा दें। नंबर दस, पीठ में दर्द हो या खिंचाव हो तो दोपहर के वक्त कल काली मिर्च चबाना चाहिए। नंबर ग्यारह, पेट की चर्बी हो या वज़न बढ़ने लगे तो पानी के साथ लहसुन और चुकंदर खा लें, पेट कुछ दिन में अंदर हो चल जाएगा। नंबर बारह, अगर शहद की मक्खी काटे तो काटने के जगह पर प्याज लगाओ, सूजन नहीं होगी। नंबर तेरह, माइक्रोवेव को साफ़ करने के लिए एक कटोरे में पानी डालकर उसमें एक चम्मच नींबू का रस डालें। जब माइक्रोवेव में रख दें, फिर इसे ऑन कर दें, पाँच मिनट बाद बंद कर दें, फिर एक पेपर या टावल से साफ़ करें, माइक्रोवेव साफ़ हो जाएगा। नंबर चौदह, सिंक से चिपचिपाहट दूर करने के लिए एक कप सिरका व थोड़े से बेकिंग सोडा का उपयोग करें। नंबर पंद्रह, किचन के फ्लोर पर यदि कोई चिपचिपी चीज़ गिर जाए तो उस वक्त ब्लीचिंग डाल दें, फिर उसे ब्रश से साफ़ करें। नंबर सोलह, जिस जिन लोगों को कमजोरी की दिक्कत हो जाए वह एक गिलास दूध के अंदर इलायची के दाने उबाल कर पी लें, कमजोरी खत्म हो जाएगी।
नंबर सत्रह, सीने में दर्द की दिक्कत हो तो अजवाइन की धुनी ले ले सर दर्द खत्म हो जाएगा। नंबर अठारह, सांस हमेशा नाक से ही ले, मुँह से सांस लेना कई रोगों को आमंत्रित करता है। नंबर उन्नीस, चीनी और नमक का सेवन कम करें। नंबर बीस, भूख लगने पर ही भोजन करें, बिना भूख के हमें कभी भी भोजन नहीं करना चाहिए। नंबर इक्कीस, प्रतिदिन नियमित रूप से व्यायाम करें। नंबर बाईस, बाज़ार की चीज़ों को ना खाएँ, इन्हें नज़रअंदाज कर दें। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना। वीडियो देख।